Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग pharmaceutical chemistry का चैप्टर नंबर टू में volumetric analysis पढ़ रहे थे। आज हम स्टार्ट करते हैं इसका लेक्चर नंबर एट, जहां हम पढ़ने वाले हैं complexometric titration. तो क्या होता है complexometric titration, ठीक है, इसको समझने से पहले कुछ बेसिक बातें हम लोग याद करते हैं, समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है, जो हम लोगों ने इंटर में पढ़ी थी। जो बच्चे फ्रेशर हैं, जस्ट इंटर करके अभी आए हैं, उनको ये कॉन्सेप्ट बहुत जल्दी समझ में आ जाएगा। जिन लोगों का गैप हो चुका है उनको थोड़ा सा समझने में दिक्कत हो सकती है। फिलहाल मेरी तरफ से कोशिश रहेगी कि आप लोग पूरा समझ जाएं। तो आप लोगों ने क्लास इंटर में यानी क्लास ट्वेल्थ में पढ़ा होगा कोऑर्डिनेशन कंपाउंड, बोलो हाँ, यस, ठीक है ना। इसी जो कंपाउंड होता है ना, इसी को हम लोग कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्स भी कह देते हैं। क्या कहते हैं? कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्स। कुछ इस टाइप से फॉर्मूले वाले कंपाउंड तुम लोगों ने पढ़े होंगे। तो बेटा देखो यही है, बीच में क्या होता है, ये बीच में क्या है, मेटल है, बीच में क्या है, मेटल, और मेटल से ये जो जुड़े हुए हैं इनको हम लोग क्या बोल देते हैं, लिगेंड्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? लिगेंड्स, ठीक है ना। तो जब मेटल के साथ लिगेंड्स, यानी कि एक मेटल होता है और दूसरा नॉन मेटल होते हैं, है ना, साइनाइड, क्लोराइड, तो होगा क्या जनरली, एक मेटल होता है और उसके साथ जब कोई लिगेंड, है ना, लिगेंड, तो मेटल जनरली क्या होता है, ये प्लस वाले होते हैं, यानी कि इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करेंगे और ये इलेक्ट्रॉन को डोनेट करेंगे। तो तुम लोगों ने देखा होगा हम लोग इसका ऑक्सीडेशन नंबर वगैरह निकालते थे। मेटल के जो थ्री डी वाले कॉलम होते थे, थ्री डी मतलब समझ रहे हो ना, ये याद आ रहा कुछ इस टाइप से पांच डब्बे होते थे, है ना, एक दो तीन चार पांच। इसमें मान लो अब ये साइनाइड है, तो साइनाइड क्या करेगा, अपने दोनों इलेक्ट्रॉन इसके अंदर भर देगा और इसके साथ एक बॉन्डिंग बनाएगा। जब एक ही एटम या मॉलिक्यूल अपने दोनों इलेक्ट्रॉन दे करके बॉन्ड बनाता है, तो ऐसे बॉन्ड को, ऐसे जो बॉन्ड बना लेगा, ऐसे बॉन्ड को हम लोग क्या बोलते हैं, कोऑर्डिनेट बॉन्ड। क्या बोलते हैं? कोऑर्डिनेट बॉन्ड। और एक और नाम बुलाते हैं हम लोग, डेटिव बॉन्ड, ठीक है ना। ये अभी पुरानी बातें चल रही हैं ये, कि आखिरकार ये कहां से आया कॉम्प्लेक्सोमेट्री, ठीक है ना। तो कॉम्प्लेक्सोमेट्री कहीं से नहीं आया, अगर इंटर पढ़ी है तो उसी का एक कॉन्सेप्ट था हमारे पास, क्या, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड, वहीं से उठ के आ रखा है complexometric titration. मेटल इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर लेते हैं, लिगेंड इलेक्ट्रॉन को देते हैं। यहां पर हमेशा इलेक्ट्रॉन का क्या होता है, पेयर जाता है, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करने वाले कौन हुए, लुईस एसिड बोलते हैं। अगर एसिड बेस कॉन्सेप्ट याद है जो मैं बता चुका हूं पुराने लेक्चर्स में। और इलेक्ट्रॉन जो देते हैं उन्हें हम लोग क्या कहते हैं, लुईस बेस कहते हैं। तो हम कह सकते हैं कहीं ना कहीं ये एसिड बेस का आपस में इंटरेक्शन है। बात समझ में आ रही है? अगेन एसिड बेस वाला कंसेप्ट आ गया यहाँ पर, ठीक है। तो आप समझते हैं कोऑर्डिनेशन कंपाउंड को थोड़ा सा और, वो मैंने समझाया तो मैं याद कराने की कोशिश कराई कि पहले क्या होता था, ठीक है ना। तो यहाँ पे मेटल के साथ लिगेंड्स क्या करते हैं, अपनी बॉन्डिंग बना लेते हैं। मान लो एक मेटल है, उसके साथ चार लिगेंड जुड़ गया करके, ठीक है ना, इस तरीके से। अब आगे देखते हैं क्या कह रहा है। डेफिनेशन, आ कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्स कह रहा है, थोड़ा सा इसको मोटा कर लेते हैं, हाँ। आ कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्स, कॉम्प्लेक्स मतलब एक ऐसी चीज जो काफी जटिल होती है। तो एक कंपाउंड जो बना हुआ है coordination complex is the product of Lewis acid base reaction, acid base का रिएक्शन होता है ये, ठीक है, इन विच न्यूट्रल मॉलिक्यूल और एनायन, ठीक है ना। एनायन यानी कि जैसे कि यहां पर हम बात कर लें, यहां पर कौन है, क्लोरीन है, Cl माइनस, ठीक है ना। इसकी जगह पर NH3 भी हो सकता था जो कि क्या है, न्यूट्रल है। वाटर हो सकता था जो कि क्या है, न्यूट्रल है। तो है ना, ये याद आ रहा होगा। तो यहां पर क्या हो सकता है, न्यूट्रल मॉलिक्यूल और एनायंस कॉल्ड लिगेंड्स, इनको हम लोग क्या बोलते हैं, लिगेंड्स, जो अपने इलेक्ट्रॉन डोनेट करते हैं, इनको हम लोग क्या बोलते हैं, लिगेंड्स बोलते हैं, ठीक है। Bond to the central metal, अब जो बीचा बीच में है तो इसको सेंट्रल, क्योंकि चारों तरफ से घेरते हैं इसको, है ना। कुछ जब ये बनेगा स्ट्रक्चर तो कुछ ऐसा बनता है ना, मेटल बीचा बीच में रहता है और लिगेंड इसके चारों तरफ आकर के इसको घेर लेते हैं, जब स्ट्रक्चर वाइज बात करेंगे। इसलिए कहा जाता है सेंट्रल मेटल, जो बीचा बीच में मेटल है, ठीक है, एटम और आयन, ठीक है, बाय कोऑर्डिनेट कोवेलेंट बॉन्ड। इस वाले बॉन्डिंग को जो है ना कोऑर्डिनेट बॉन्ड कहा है या डेटिव बॉन्ड कहा है, इसको हम लोग कोऑर्डिनेट कोवेलेंट बॉन्ड भी कहते हैं, ठीक है। कुछ बेसिक बेसिक बातें हैं। मेटल लिगेंड के साथ मिलकर के क्या बना लेगा, कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्स बना लेगा। ये जो कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्स है इसी के ऊपर आधार है हमारा, इसी के ऊपर बेस है हमारी complexometric titration. उसमें जो बॉन्डिंग का कॉन्सेप्ट है वो यही चलने वाला है। क्लियर है? आगे आते हैं। लिगेंड्स आर लुईस बेसिस, हम ये पढ़ लिए। लिगेंड्स क्या है, लुईस बेस है। They bound to central metal, ये सेंट्रल मेटल से बंध जाते हैं by donating pair of electrons. क्या कर रहे हैं ये, पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर रहे हैं to metal atom ion. Ligands are also called complexing agent. भाई लिगेंड्स की वजह से ही तो कॉम्प्लेक्स बन रहा है, इसीलिए इसको हम लोग कॉम्प्लेक्सिंग एजेंट भी कह देते हैं, ठीक है। टाइप्स ऑफ लिगेंड की बात करें तो तीन टाइप के होते हैं, यूनिडेंटेट, डाइडेंटेट और पॉलीडेंटेट। क्या है इनका यूनिडेंटेट, डाइडेंटेट, पॉलीडेंटेट को आए समझते हैं। देखो एक लिगेंड ऐसा होगा, मान लो ये लिगेंड वन है, एक लिगेंड टू है और एक लिगेंड थ्री है, बीच में है मेटल। मेटल से अगर लिगेंड है ना एक ही, मतलब एक, ये जो लिगेंड है एक, इसके अंदर एक ही एटम ऐसा है जो इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सकता है, तो इस टाइप से वो बॉन्ड बना लेगा। इसकी बात करें, इसका एक उदाहरण ले लेते हैं हम लोग, जैसे कि NH2, CH2, CH2 और NH2, इथाइलिन डायमीन बोलते हैं। यहां पर क्या होता है, इस मेटल के साथ ये वाला जो लिगेंड होता है दो तरफ से बॉन्डिंग बनाता है, दो तरफ से आगे पकड़ेगा, यानी कि इसके जो लोन पेयर होते हैं ये और ये वाले जो लोन पेयर होते हैं ये आकर के एक बॉन्डिंग यहां बना देते हैं और एक बॉन्डिंग यहां बना देंगे। तो इसको हम लोग कहते हैं ऐसे लिगेंड्स जो दो तरफ से, इसके पास दो एटम ऐसे होते हैं जो इलेक्ट्रॉन डोनेट करके मेटल के साथ बॉन्ड बना सकते हैं, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, डाईडेंटेट। ठीक है, अब बात करें तीसरे वाले की, पॉलीडेंटेट की, और ये हमारे काम की चीज है। पॉलीडेंटेट में सबसे फेमस एग्जांपल है EDTA का। ये कंपाउंड है इथाइलिन डाइअमीन टेट्रा एसिटेट, ठीक है ना। तो ये लिखा हुआ है इसका नाम, मैं यहां पूरा नाम नहीं लिख रहा। अब इसके क्या होते हैं, छह होते हैं। इसका फॉर्मूला अगर हम देखें गौर से तो ये कुछ ऐसा होता है, C H, C H, N और H C O O minus, इसको थोड़ा गलत हो गया ये, सी ओ ओ एच होता है एक्चुअली, ये एच निकल जाता है तो यहां माइनस लग जाता है। यहां पे भी सी ओ ओ एच होता है, निकल जाता है माइनस, यहां पे भी क्या है N C C O O minus और सी ओ ओ माइनस। इसके पास ये लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं। तो अब अगर यहां पर क्या है, मेरे पास मेटल है, तो ये देखो यहां पर ये क्या होने वाला है, ये इस मेटल के साथ ये वाले लोन पेयर भी डोनेट करेगा, ये वाले इलेक्ट्रॉन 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 भी डोनेट करेगा और ये वाले इलेक्ट्रॉन भी डोनेट करेगा। यानी कि अगर हम गौर से देखें, ठीक है, इसका स्ट्रक्चर मैंने आगे बनाया हुआ है, ये जो कंपाउंड है EDTA, ठीक है, ये जो कंपाउंड है EDTA, अगर मैं इसको सिंपल ऐसा लिख दूं EDTA और यहां बना दूं क्या, मेटल, तो ये EDTA ना मेटल को चारों तरफ से कवर करता है, दो तीन चार पांच छह, मेटल को पूरा घेर लेता है। अब घेरने की वजह से क्या है, इस मेटल के ऊपर बाहर से कोई दूसरा एटम या एनायन या कोई भी जो रिएक्टिंग स्पीसीज है वो इसके ऊपर अटैक नहीं कर पाती है। जब कोई दूसरे के ऊपर अटैक नहीं कर पाती है तो ये काफी ज्यादा स्टेबल हो जाता है। अब देखो ये सिंगल वाले की बात करें तो ये खुला हुआ है, मान लो ये एक दो और तीन, कहीं से भी ना यहां पर, यहां पर क्या है, कोई अटैकिंग स्पीसीज आकर के इसके ऊपर अटैक कर सकती है, जगह मिली हुई है। यहां पर क्या बन जा रहा है, ये रिंग बन जा रही है, है ना, पूरा रिंग टाइप का स्ट्रक्चर। ये जो रिंग टाइप का स्ट्रक्चर बन जाता है, इस रिंग के लिए हम लोग एक वर्ड इस्तेमाल करते हैं, चिलेट। क्या इस्तेमाल करते हैं, चिलेट इस्तेमाल करते हैं। हम कहते हैं चिलेशन हो गया। क्या हो गया, रिंग बन गई, मतलब चिलेशन हो गया। क्या बोलते हैं हम लोग? चिलेशन हो गया। ये सारे शब्द हैं जो यहां पर आएंगे और इसीलिए जो हमारे पास कहां गए पॉलीडेंटेट होते हैं, कौन होते हैं? पॉलीडेंटेट, ये वाले, इनको हम लोग चिलेटिंग ली, चिलेटिंग लिगेंड भी कहते हैं, है ना। इन्होंने रिंग बनाई है, चिलेशन किया है, इसीलिए इसको हम लोग एक नाम और देते हैं, that is your chelating ligand, chelating ligand बोल देते हैं, चिलेटिंग कॉम्प्लेक्सिंग एजेंट बोल देते हैं। तो कई सारे नाम पड़ जाते हैं, तो नाम का बड़ा ध्यान रखना क्योंकि जब नाम दिमाग में रहेंगे तो अच्छे से कर पाओगे, ठीक है ना। तो ये यहां पर क्या है हमारे पास समझने वाली चीज थी कि चिलेट, चिलेशन क्या है, रिंग का बनना। मैं किसी को ऐसा चाहता हूं घेर लूं तो बीच में जो इंसान है उसके ऊपर बाहर से कोई अटैक नहीं कर पाएगा, वो सेफ हो गया, स्टेबल हो गया वो। सेम यहां पर होता है, रिंग बन जाती है, ठीक है। तो इसीलिए अब तुम लोगों को एक बात समझ में आ गई होगी क्यों हम लोग पॉलीडेंटेट लिगेंड यानी कि complexometric titration is all about EDTA titration, है ना। हम लोग यहां पे प्रिफरेबली और भी लेते हैं, लेकिन सबसे ज्यादा क्या लेते हैं, ईडीटीए। क्यों लेते हैं? क्योंकि वो चिलेशन कर लेता है, ठीक है। मोर देन टू डोनर, यहां पे क्या होता है, दो से ज्यादा डोनर होते हैं। हमने देखा ईडीटी के पास कितने थे, छह डोनर हैं। कितने डोनर है, छह डोनर है, ठीक है। अब आगे बात कर लें तो बात क्लियर होगी। टाइप्स ऑफ लिगेंड, यूनिडेंटेट क्या है, एक ही तरफ से एक ही एटम है तो दो इलेक्ट्रॉन यहां पे अटैक कर सकते हैं। डाइडेंटेट में दो तरफ से अटैकिंग हो सकती है, यानी कि दो एटम इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सकते हैं, अटैक मतलब इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सकते हैं। और पॉलीडेंटेट का मतलब हो गया दो से ज्यादा जगह से वो क्या कर सकते हैं, जुड़ सकते हैं किसी मेटल से। मेटल एटम और आयन आर लुईस एसिड, ठीक है। मेटल क्या होते हैं, लुईस एसिड होते हैं, अभी हमने देखा। They can accept pair of electron from Lewis base, यानी कि लुईस बेस यहां पर कौन है, लिगेंड है हमारे। Within a ligand the atom that directly bonded to the metal atom and ion are called donor atom. जो डायरेक्टली एटम से जुड़ा होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, डोनर एटम भी बोल देते हैं, जिसने इलेक्ट्रॉन को डोनेट किया है। A coordinate covalent bond is covalent bond, कह रहा है ये कोऑर्डिनेट कोवेलेंट बॉन्ड, ये जो बॉन्ड बना था हम लोगों ने यहां बात की थी, है ना, ये जो बॉन्ड बन रहा था यहाँ पे डोनेट करने की वजह से, तो कह रहा है ये जो कोऑर्डिनेट कोवेलेंट बॉन्ड है, ये जो कोवेलेंट बॉन्ड, ये एक ऐसा कोवेलेंट बॉन्ड है इन विच वन एटम, जिसके अंदर एक atom, that is the donor atom, जो कि एक डोनर एटम होता है जो डोनेट करेगा, सप्लाईज बोथ इलेक्ट्रॉन, अपने दोनों इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है, ठीक है, एक नहीं दोनों। This type of bonding is different from the normal covalent bond. ये नॉर्मल कोवेलेंट बॉन्डिंग नहीं, वहां पे दोनों एक एक इलेक्ट्रॉन शेयर करते हैं, ठीक है ना। अगर नॉर्मल कोवेलेंट बॉन्डिंग देखी होगी, मान लो सी है, ये एच है, तो यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन ये देता है, एक इलेक्ट्रॉन ये देता है, और क्या बनती है, कोवेलेंट बॉन्ड बनता है। लेकिन यहां पर एक ही डोनर एटम ही अपने दोनों इलेक्ट्रॉन देता है, तो ये उससे थोड़ा सा अलग है। In which each atom supplies one electron, ठीक है ना। कोवेलेंट में क्या होता है, दोनों अपने एक एक इलेक्ट्रॉन देते हैं, बट कोऑर्डिनेट, कोऑर्डिनेट में क्या है, एक ही एटम अपने दोनों इलेक्ट्रॉन देकर के बॉन्ड बनाता है। अब if the coordination complex carries a net charge, अगर जो कॉम्प्लेक्स बन के आया उसके पास कोई चार्ज है तो उसको हम लोग कॉम्प्लेक्स आयन कह देते हैं कि वो कॉम्प्लेक्स आयन के पास चार्ज है, ठीक है। जैसे कि मैं यहां बात करूं, ऊपर एग्जांपल की तरफ चलें, जैसे कि ये वाला एग्जांपल है, अगर इसको मैं ऐसा बना दूं, P D C L four, ठीक है, और यहां पे ये ना लिखूं, इसके ऊपर क्या आ जाएगा, ये दो है तो टू माइनस चार्ज, ये कॉम्प्लेक्स आयन हो गया। चार्ज आ गया तो कॉम्प्लेक्स आयन, अगर चार्ज नहीं होगा तो उसको हम लोग सीधे सीधे क्या बोल देंगे, ये है क्या मेरे पास, कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्स या कोऑर्डिनेशन कंपाउंड बोल देंगे। अब क्वेश्चन आता है why EDTA is preferred in complexometric titration, EDTA को ही क्यों लिया जाता है? बात समझ में आ रही होगी, अब समझ गए हो ना, ईडीटीए की पूरी कहानी बता दी। ये रहा ईडीटीए, पूरा तरफ से पकड़ रहा है, स्टेबिलिटी है ज्यादा, ठीक है, चिलेशन करवा रहा है, तमाम बातें हैं। तो देखो क्या लिखा हुआ है, when di poly di और polydentate ligand is used, it its two or more donor atom, उसके दो या दो से ज्यादा जो डोनर एटम होते हैं binds to single metal atom, ठीक है ना, जो सिंगल मेटल आयन है उससे जुड़ जाते हैं, and it is called chelate ligand. इस ऐसे लिगेंड को क्या बोलते हैं, चिलेट लिगेंड बोलते हैं। Such complex is called chelate complex. और ये जो कॉम्प्लेक्स बन गया है, ठीक है ना, इस कॉम्प्लेक्स को हम लोग क्या बोल देते हैं, चिलेट कॉम्प्लेक्स बोल देंगे, ठीक है। ये जो कॉम्प्लेक्स बन गया इसको हम लोग क्या बोलेंगे, चिलेट कॉम्प्लेक्स बोल देंगे। समझते हैं ना बात को, जहां थोड़ा सा गड़बड़ लगे वीडियो को पॉज कर लेना, ठीक है, और फिर समझ के फिर आगे बढ़ना। And these are more stable than unidentate ligand complex. जो यूनिडेंटेट कॉम्प्लेक्स बनाते हैं उसके कंपैरिजन में ये जो कॉम्प्लेक्स बनता है ज्यादा स्टेबल होता है, because of ring formation, chelation हो गया, रिंग फॉर्मेशन ही क्या है, चिलेशन हो गया। Therefore it is also called chelating reagent, इसीलिए इसको हम लोग चिलेटिंग एजेंट भी कहते हैं। EDTA chelates with almost all metal ion, इसकी एक और खासियत है, लगभग हर मेटल आयन के साथ चिलेट कर जाता है ये। And this form the basis for complexometric या काइलोमेट्रिक या ईडीटीए titration, तीन नाम है इसके, कॉम्प्लेक्सोमेट्रिक कह लो, काइलोमेट्रिक कह लो, ईडीटीए titration कह लो, ठीक है ना। तो ये देखो नीचे मैंने इसका स्ट्रक्चर बना दिया था, जो वहां पीछे बनाया था, ये नाइट्रोजन है, दिख रहा होगा ये, इसके ऊपर लोन पे इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक है ना। ये यहां से जब हटेगा तो माइनस, यहां से हटेगा तो माइनस, यहां से हटेगा माइनस, यहां से हटेगा माइनस, तो कितना हो गया, एक दो तीन चार पांच और छह। तो ये कैसा होता है, ये हेक्सा डेंटेट होता है। ये कैसा होता है, ये हेक्सा डेंटेट। अब देखो ये किस तरीके से, अगर इसको समझ पाओ, ये बीच में क्या है, मेटल है, ठीक है। अब देखो जरा कैसे जुड़ा हुआ है ये, नाइट्रोजन के दोनों लोन पेयर हैं, ये लोन पेयर से ये जुड़ गया, मैं कलर चेंज करता हूं, ये नाइट्रोजन से दोनों से जुड़ गया, ये एक और दो, ठीक है। और उसके बाद COH का पहला दूसरा, अब एक COH का H हट गया तो ये रहा, दूसरे का हट गया ये रहा, तीसरे का हटा ये रहा, चौथे का हटा ये रहा, तो एक दो तीन चार पांच और छह। तो अकेला EDTA ने चारों तरफ से उसे घेर करके रिंग बना लिया, यही है चिलेशन। क्लियर है बातें? तो इसीलिए ये जो बातें थी ये बेसिक बातें थी, जब ये बातें समझ में आएंगी तो कॉम्प्लेक्सोमेट्री में तो फिर पढ़ते चले जाओ। ये था बेसिक, ये नहीं आता होगा तो कॉम्प्लेक्सोमेट्री में बार बार टर्म्स आएंगे वो समझ में नहीं आएंगे। क्लियर है? आओ देखें आगे।
Explain on board complexometric titration. अब जब बेसिक बातें समझ में आ गई हैं तो हम लोग अब एक, एक काम कर लेते हैं, और वो काम क्या है कि हम लोग COMPLEXOMETRIC TITRATION को अब डिटेल में थोड़ा सा समझ लेते हैं। तो आओ देखें जरा COMPLEXOMETRIC TITRATION को डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं। इसको ऊपर कर देते हैं, नेक्स्ट पेज ले लेते हैं ना, ज़्यादा बढ़िया रहेगा। तो इसको आगे करके यहाँ मैं लेता हूँ अगला पेज, ठीक है। अब देखो COMPLEXOMETRIC TITRATION क्या होता है। मेरे पास मान लो पानी का सैंपल है या कोई भी सैंपल है, हार्ड वाटर से हम बोल लेते हैं, या कहीं पे हमें जहां दिक्कत है, हमारे पास कोई फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट है जो बना रहे हैं, हम उसके अंदर मेटल को चेक करना चाह रहे हैं, ठीक है। तो सिंपल से हम लोग क्या करते हैं, वही सारी कहानी हमारा, हम एक सैंपल ले लेंगे, उस सैंपल को पानी में घोल लेंगे, ठीक है। ये रहा हमारे पास बीकर, ठीक है, इसके अंदर हमने लिया, इसका कलर चेंज कर देता हूं मैं जरा, ठीक है। इसके अंदर मेरे पास सपोज क्या है, मेटल है, क्या है ये, मेटल है, एन प्लस की फॉर्म में, टू प्लस थ्री प्लस हमें नहीं पता किस रूप में है, अभी मैं जस्ट समझा रहा हूं होता क्या है COMPLEXOMETRIC TITRATION में। बीकर ले लिया, this is the conical flask, है ना, पुराने वाले देखते आ रहे हो तो ये बड़ा इजीली समझ में आ जाएगा। अब इसके ऊपर हम लोग क्या करते हैं, इसके अंदर एक डालते हैं इंडिकेटर, क्या डालते हैं, इंडिकेटर आई। अब देखो इस इंडिकेटर की खासियत क्या है, ये जो इंडिकेटर है ना, ये इंडिकेटर इसके साथ मिलकर क्या बनाता है, कॉम्प्लेक्स बनाता है। ये भी कॉम्प्लेक्स बना रहा है, क्या बना रहा है, कॉम्प्लेक्स। तो देखो कहानी समझो क्या हो जाएगी। अब ये इंडिकेटर ऐसा होगा कि ये M N plus plus I के साथ मिल करके एम आई बना लेगा। दिस इज द अगेन क्या है, कॉम्प्लेक्स। अब हम लोग ले लेते हैं जिसका हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है ना, जिसके अंदर हम लोग सीबीटी एक, अ, इंडिकेटर लेंगे, वो मेटल के साथ मिलकर के क्या बना लेगा, एक कॉम्प्लेक्स बनाएगा। और इसका जो कलर है, असल में देखो अब समझ लो जरा बात को, शुरू से बताता हूं जो हम लोग करने वाले हैं बेसिक वाला, ठीक है। ये जो मेटल सिंपल पड़ा, पानी का कोई कलर है क्या, पानी के अंदर का कोई कलर होता है, नहीं होता है, ठीक है। तो ये बिल्कुल कलरलेस है। अभी जैसे ही मैं इंडिकेटर डाल देता हूं, ये इसके साथ कॉम्प्लेक्स बना लेता है, जिसका कि एक कलर आ जाता है रेड वाइन की तरह। कैसा कलर आ गया, रेड वाइन कलर आ गया, क्योंकि इसने इसके क्या बना लिया है, कॉम्प्लेक्स बना लिया है, और ये कॉम्प्लेक्स कलरफुल होता है। हमने क्या किया, अब अगला स्टेप क्या होता है बताओ फटाफट, क्या कर लें हम लोग, यहां पर ब्यूरेट ले लें, ठीक है, डायग्राम थोड़ा सा, चलो ये हमने यहां पर क्या ले ली, ब्यूरेट ले ली, और यहां पर क्या लगा हुआ है ये, ठीक है। अब इसके अंदर हमने क्या भर लिया है, E D T A of नोन कंसंट्रेशन, इसका कंसंट्रेशन स्टैंडर्ड है, इसका कंसंट्रेशन हमें पता है, है ना, यहां मार्किंग हो रखी है। अब हम लोग क्या करेंगे, अब इसके अंदर क्या एम एन प्लस है, ढेर सारे एम एन प्लस है, और जो हमने इंडिकेटर डाला उसके साथ मिलकर इस यहां पर क्या पड़ा हुआ है, एम आई, यानी कि सारा का सारा इंडिकेटर मिल करके क्या बन गया है, एम आई पड़ा है, और बहुत सारा एक्स्ट्रा एम एन प्लस भी बच गया है, यानी कि ओवरऑल अब इसके अंदर क्या बच गया है, ये हमने इसके अंदर इंडिकेटर डालेंगे जब, तो ये एम एन प्लस और इंडिकेटर मिलके ये एम आई, इंडिकेटर बहुत थोड़ा सा डालते हैं ना, माइनर सा, बहुत ना के बराबर। अब क्या है, जब ये ईडीटीए आगे गिरेगा यहां पर, तो अब यहां पर कितना एम एन प्लस है हमें तो नहीं पता। ये ईडीटीए क्या कर रहा है, लगातार आगे गिरता जा रहा है। जैसे जैसे ईडीटीए गिरता जाएगा, पहले जो फ्री वाले आयन है, समझते जाना पहले भाई, फ्री वाले तो खाली है ना, फ्री एम एन टू प्लस ये खाली है, ये ये फटाफट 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 जाएंगे और ईडीटीए के साथ कॉम्प्लेक्स बना लेंगे, समझते जाना, ईडीटीए और एम, ये बन गया इसका कॉम्प्लेक्स, बनता जा रहा है, बनता जा रहा है, बनता जा रहा है। ईडीटीए कह रहा है कितना है हम सब बनाएंगे, क्योंकि यहां तो एक्सेस में है। अब क्या हुआ, एक टाइम वो आया फ्री एमएन प्लस फिनिश हो गया, फ्री एमएन प्लस फिनिश हो गया। अब उसके बाद जैसे ही एक एडीटीए एक्स्ट्रा गिरेगा इसके अंदर, है ना, एक बूंद जब गिरेगी उसके अंदर बहुत सारा एडीटीए होगा, ठीक है, जैसे ही ईडीटीए आएगा, ईडीटीए के पास पावर है क्या, वो इस एमआई वाले कॉम्प्लेक्स को ब्रेक कर देगा, वो इस एमआई वाले कॉम्प्लेक्स को क्या कर देगा, ब्रेक कर देगा, ठीक है। वो जैसे ही इस एमआई वाले कॉम्प्लेक्स को ब्रेक करेगा, यहां से वो ईडीटीए अपने साथ क्या ले जाएगा, मेटल। कारण क्या है, ये जो मेटल है इस ईडीटीए के साथ ज्यादा स्टेबल है, अभी हमने देखा इसके साथ वो लेस स्टेबल है। अच्छा, पहले एमएन प्लस फ्री थे तो पहले उनका फटाफट मिलता जा रहा था, अब जैसे वो आया इस एम ने कहा भाई आ, देखो इंडिकेटर भाई साहब, हम तुम्हारे साथ स्टेबल नहीं है, हम तुम्हें छोड़ रहे हैं ना। केमिस्ट्री का रिएक्शन का उद्देश्य ही यही होता है, कोई रिएक्शन होती ही क्यों है, उसे अपनी स्टेबिलिटी पानी होती है। तो ये इसको छोड़ करके इसके पास चला जाता है, ठीक है, और प्लस यहां पर इंडिकेटर फ्री हो गया। अब जो ये अकेला इंडिकेटर है, जैसे जैसे ये हल्का हल्का हम गिराते जाते हैं, जैसे हम देख रहे हैं गिराते जाते कलर आना स्टार्ट होता है, तो जैसे ही ये इंडिकेटर फ्री होता है, ये अकेला इंडिकेटर हमको कलर देता है ब्लू कलर का। कैसा कलर देता है, ब्लू। जैसे ही ब्लू कलर आना स्टार्ट होता है, बहुत हल्का सा, हम समझ जाते हैं सारा एम एन प्लस खर्च हो लिया। उसके बाद उसने इस ईडीटीए ने इस इंडिकेटर से भी एम को खींच लिया है, है ना। अब जब एक्स्ट्रा एम बचा ही नहीं है, आई आता जा रहा है और ब्लू कलर दे रहा है। हम यहां पर रिएक्शन रोक देते हैं, यहां पर रीडिंग नोट कर लेते हैं अपनी।
है ना। यहाँ पे हम लोग क्या कर लेंगे, रीडिंग नोट कर लेंगे। फिर कह रहा हूं सीक्वेंस में लेक्चर देख रहे हो तो ये बात समझ में आ रही होगी, रीडिंग नोट करके फिर अपनी कैलकुलेशन करके कितना इसने खाया इसको, उसके हिसाब से भाई जितना इसने खाया उसी हिसाब से इसका कंसंट्रेशन हम कंपेयर करके निकाल लेते हैं। बात समझ में आ रही है? तो ये सारी कहानी थी। ईडीटीए पहले फ्री वाले एम एन प्लस, फ्री वाले, फ्री एम एन प्लस से रिएक्ट करके ये बनाता रहेगा। जैसे ही फ्री वाले खत्म हो जाते हैं वो इंडिकेटर के साथ जुड़े हुए एम को खींच लेता है। क्यों? क्योंकि ये वाला मेटल जो है इसके साथ ज्यादा स्टेबल है। जैसे ही आई फ्री होता है अकेला इंडिकेटर ब्लू कलर शो करता है और मिला हुआ indicator wine red complex show करता है। ठीक है, अभी ये पूरा कॉम्प्लेक्स, ये पूरी प्रोसेस आ जाएगी आगे। इस तरीके से हमने क्या कर लिया, इस मेटल को डिटेक्ट कर लिया। और ये बना क्या है, देखो इंडिकेटर बना, ये भी कॉम्प्लेक्स, ये बन रहा है, ये भी कॉम्प्लेक्स, हर एक चीज कॉम्प्लेक्स कॉम्प्लेक्स हो रही है। तो क्या हो गया, और फंडा कौन सा लग रहा है अपना, वो कोऑर्डिनेशन वाला जो हमने पढ़ा, डेंटेड वाला, यूनिडेंटेड डाइडेंटेड वाला, तो वहीं से इसका नाम पड़ गया complexometric titration. बात समझ में आ गई होगी क्या प्रोसेस रही है, ये बात भी समझ में आ गई होगी। ठीक है, अब हम लोग फटाफट देख लेते हैं इसके अंदर और क्या क्या चीजें हैं एक्स्ट्रा पढ़ लेते हैं। तो हम लोग इसको तो एक्सप्लेन कर लिए, ठीक है, explain on board complexometric titration, masking, अच्छा मास्किंग और डीमास्किंग रह गया। ठीक है, तो इतना पार्ट हमने क्या कर लिया, कवर कर लिया, इसीलिए मैंने इसको यहां लिख दिया ताकि कोई चीज मिस ना हो। मास्किंग और डीमास्किंग क्या चीज है आओ इसको भी समझते हैं। ठीक है, अब ये जब हमारा काम हो गया, अब नेक्स्ट हम लोग आते हैं आगे। अब हमारे पास क्या है, मान लो एक कॉनिकल फ्लास्क है, हमारे पास जो सैंपल है, इस सैंपल में ना तीन तरह के मेटल हैं, तीन तरह के, M one, M two, M three. अब क्या करें, ईडीटीए की खासियत आपने देखी थी, वो सबके साथ कॉम्प्लेक्स बनाता है। क्या करता है, सबके साथ। अब क्या है, हम चाहते हैं कि मान लो ये कैल्शियम है, ये कैडमियम है और ये कॉपर है, हम चाहते हैं केवल कैल्शियम कितना है ये पता चल जाए। बट हम लोग यहां पर क्या ले रहे हैं, जो यहां पे ईडीटी ले रहे हैं, क्या ले रहे हैं, ईडीटीए ले रहे हैं, वो तो भाई सबके साथ रिएक्ट कर रहा है ना, तो जाहिर सी बात है इंडिकेटर तो यहाँ पड़ा हुआ है, तो जाहिर सी बात है ये ईडीटीए जब सबके साथ रिएक्ट करेगा तो ईडीटीए का वॉल्यूम ज्यादा कंज्यूम हो जाएगा, रीडिंग हमारी गलत आएगी, एक अकेले कैल्शियम, कैडमियम या कॉपर के लिए नहीं निकलेगी। तो हम लोग यहां पर क्या करते हैं, हम लोग चाहते हैं कि इसमें से केवल कैल्शियम, तो हम लोग क्या करते हैं, यहां पर हमारे पास तीन चीजें हैं, कैल्शियम, कॉपर और कैडमियम। हम यहां पर एक ऐसा रिएजेंट डालते हैं, एक ऐसा रिएजेंट डालते हैं जो किसी एक को छोड़ के बाकियों के साथ क्या कर लेगा, एक कॉम्प्लेक्स बना लेगा। वो कॉम्प्लेक्स जो ईडीटीए वाला कॉम्प्लेक्स है उससे भी ज्यादा स्ट्रांग होता है। ठीक है, यानी कि हम लोग क्या करेंगे, यहां पर एक ऐसा कॉम्प्लेक्स डालेंगे, वो क्या, अच्छा दो तरीके हो सकते हैं। एक तरीका यह है कि जो कॉम्प्लेक्स डालेंगे, मान लो उसने कॉपर को और कैडमियम को कवर कर लिया, उसका कवर करने का मतलब है उसके साथ बॉन्डिंग बना के कॉम्प्लेक्स बना लिया।
इसके साथ नहीं बनाया। एक तरीका तो ये है। एक तरीका ऐसा भी हो सकता है कि हम कुछ डाल दें और वो सबके साथ कॉम्प्लेक्स बना लेगा, और फिर हम एक एक करके सबको डीमास्क करेंगे। डीमास्क क्या होता है समझेंगे अभी। तो आओ देखते हैं। उसने दो के साथ क्या बना लिया, कॉम्प्लेक्स बना लिया। ये दोनों के साथ क्या बन गया है, कॉम्प्लेक्स विद मास्किंग एजेंट। अब कॉम्प्लेक्स बना लिया और ये कॉम्प्लेक्स ज्यादा स्ट्रांग है ईडीटीए के कंपैरिजन में, तो ईडीटीए इनके साथ क्या करेगा, रिएक्ट नहीं कर पाएगा। अब केवल क्या बच गया, कैल्शियम बच गया है। अब हम ईडीटीए को यहां पर रखेंगे, ठीक है ना, और यहां पर डाल करके जो रीडिंग आएगी अब वो केवल किसके लिए आएगी, कैल्शियम के लिए आएगी। कैल्शियम के आने के बाद इंडिकेटर हो गया, इसका ओके हो जाएगा, सारा कैल्शियम ईडीटीए के साथ मिल चुका है, पड़ा रहने देंगे। उसके बाद हम लोग इसमें ऐड करेंगे, हमने पहले क्या डाला, मास्किंग एजेंट। मास्किंग मतलब उसने मास्क कर दिया, इन दोनों को छुपा दिया। मास्क मतलब किसी चीज को छुपा देना, लेकिन एक्चुअल में उसने क्या है, कॉम्प्लेक्स ही बनाया। अब हम लोग इसमें क्या ऐड करते हैं, अब हम लोग इसमें डालेंगे, अब हम लोग इसके अंदर डाल देते हैं एक डीमास्किंग। पहला स्टेप मास्किंग कर लिया, कैल्शियम कैलकुलेट हो गया। फिर हमने डाला डीमास्किंग। डीमास्किंग क्या करेगा, इनमें से किसी एक को फ्री कर देगा, इनमें से किसी एक को फ्री कर देगा। मान लो कॉपर को फ्री कर दिया, कैल्शियम हो चुका है, कॉपर को फ्री कर दिया, बाकी क्या बच गया, कैडमियम। कॉपर फ्री हुआ, फिर स्टार्ट करेंगे, इसको रिएक्ट करवाएंगे, फिर इंडिकेटर आएगा और इसका भी titration हो जाएगा। फिर इसी तरह थर्ड वाले को करेंगे। तो मास्किंग का मतलब क्या होता है, जब एक से ज्यादा मेटल आयन कहीं मौजूद हैं, जब एक से ज्यादा मेटल एटम, अ, मेटल आयन कहीं मौजूद हैं और हम उसमें उनको डिटेक्ट करना चाहते हैं, तो हम बाकियों को छुपा लेते हैं, मास्क करवा देंगे और एक को छोड़ देंगे, उसको करवा देंगे, ये पूरा एडीटी के साथ इसका कॉम्प्लेक्स बन जाएगा किसके साथ, ये खत्म हो गया। फिर कॉपर के साथ, मतलब एक ही रिएक्शन में हम तीनों को कैलकुलेट कर लेते हैं। बात समझ में आ रही है? ठीक है, यहां से रीडिंग नोट करते रहते हैं, कितना वॉल्यूम इसमें लग गया, कितना वॉल्यूम इसमें लग गया, कितना वॉल्यूम इसमें लग गया, और फिर उसको हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं। यही है मास्किंग और डीमास्किंग। बात समझ में आ रही है? क्लियर है? तो मास्किंग और डीमास्किंग भी बात समझ में आ गई। अब फटाफट हम लोग इसको कवर करते हैं। क्या कह रहा है ये, complexometric titration. अब सारी बातें जो पीछे मैंने समझाई वही सब आने वाली हैं। Complexometric titration also called chelatometry. अब चिलेटोमेट्री क्यों कहा जाता है? मैट्री से मेजरमेंट और चिलेशन है ना, चिलेशन हो रहा है करके। Is a form of volumetric analysis, एक volumetric analysis का एक ऐसी फॉर्म है इन विच द टाइट्रेंट, जो टाइट्रेंट मतलब कॉम्प्लेक्सिंग एजेंट और chelating agent and the analyte form a complex, है ना, एनालाइट जिसको हमको एनालाइज करना है, जो हमारा फ्लास्क, कॉनिकल फ्लास्क में रहता है, and the formation of coloured complex, है ना, coloured complex is used to indicate the end point, जो end point of a titration. अब ये सारे टर्म आ, क्या कहते हैं, एंड पॉइंट, ठीक है ना, एनालाइट, टाइट्रेंट, पीछे के लेक्चर में डिस्कस हो चुके हैं, तो इनको मैं बार बार यहां पे एक्सप्लेन नहीं कर रहा कि इसका मतलब क्या है। आगे आते हैं, Complexometric titration are particularly useful for the determination of a mixture of different metal ions in a solution. अगर अलग-अलग मेटल आयंस किसी सॉल्यूशन में पड़े हुए हैं तो उसके लिए कॉम्प्लेक्सोमेट्रिक जो titration है काफी हेल्पफुल होता है। The most common type of complexometric titration is called EDTA, है ना, सबसे ज्यादा कॉमन यही है EDTA, ethylene diamine tetraacetic acid titration. सब एक्सप्लेन हो गया है। एक टर्म और आता है सिक्वेस्ट्रिंग एजेंट। सिक्वेस्ट्रिंग एजेंट क्या होता है? Ligand which form water soluble chelate. अगर कोई लिगेंड चिलेट बनाए और वो वाटर सॉल्युबल हो, है ना, example EDTA, they are used to liberate और सॉल्युबलाइज मेटल आयन, ठीक है ना, ये मेटल आयन को सॉल्युबलाइज करने के लिए होता है। तो ऐसे एजेंट को हम लोग क्या बोल देते हैं, सिक्वेस्ट्रिंग एजेंट कह देते हैं। एक वन मार्क्स क्वेश्चन है, आ जाता है कई बार। The agent which form water insoluble chelate are used to remove the metal ion from the solution by precipitation. अब हम लोग क्या करते हैं, जो इंसॉल्युबल चिलेट बनाते हैं, डाला इंसॉल्युबल चिलेट बना, निकल के बाहर आ जाते हैं, वो छान लेते हैं, उनको अलग कर देते हैं और बाकी हम उसके अंदर पड़ा रहता है, फिर हम उसका क्या कर लेंगे, titration करवा लेंगे। क्लियर है। इंडिकेटर की बात कर लें थोड़ी सी। An indicator capable of producing unambiguous colour. यहां अनएम्बिगुअस मतलब बिना किसी, आ, उसके दिक्कत के, मान लो ऐसा कोई बीच का कलर नहीं होता, अनएम्बिगुअस, अनएम्बिगुअस मतलब एकदम स्पष्ट, क्लियर, क्लियर कलर आता है, ठीक है ना, प्रोड्यूस करेगा clear colour. Change in usually used detect the end point of the titration. एक क्लियर कलर हमें क्या करता है, एंड पॉइंट में दिखाई पड़ता है, है ना, कोई बीच वाला कलर नहीं होता कि रेडिश ब्राउन हो रहा है, ऐसा नहीं, बिल्कुल क्लियर कट कलर आता है एक। A complexometric indicator is a molecule that changes color in the presence of metal ion. Complexometric indicator क्या करता है, एक ऐसा मॉलिक्यूल है जो चेंज करता है कलर को in the presence of metal ion, है ना। मैंने कहा मेटल के साथ मिल करके, मेटल और इंडिकेटर मिल करके क्या बनाता है, मेटल इंडिकेटर कॉम्प्लेक्स बनाता है और एक अलग कलर आ जाता है। The indicator form a complex with the metal ion and the complex has a different colour, और इस कॉम्प्लेक्स का दूसरा कलर होता है then the individual indicator molecule. इस अकेले का कलर अभी मैंने बताया था अलग था और इस कॉम्प्लेक्स का कलर अलग होता है, ठीक है। Common indicator are organic dyes such as fast sulphone black, eriochrome black, जिसे हम ईबीटी भी कहते हैं, मैंने सीबीटी बोल दिया था, ठीक है, तो इसको हम ईबीटी बोलते हैं, ठीक है ना। Eriochrome black, eriochrome red B, Paton Radon, ये काफी फेमस है ईबीटी, इसको ध्यान रखेंगे, ठीक है। Murexide, colour changes shows that indicator has been displaced. मैंने पूरी प्रोसेस बताई थी। कलर चेंज का मतलब क्या है, इंडिकेटर को इस मेटल से तोड़ करके इस मेटल को कौन ले जा रहा है, ईडीटी अपने साथ बांध के ले जा रहा है और इंडिकेटर को फ्री कर दे रहा है, तभी तो कलर देगा, ठीक है ना। Displaces usually by EDTA from the metal cation in solution when the end point has been reached. जब एंड पॉइंट आता है इसका मतलब साफ है, जब कलर आ रहा है इसका मतलब एंड पॉइंट आ चुका है, और इसका मतलब क्या है, ईडीटीए इस मेटल को खींच खींच के अपने साथ ले जा रहा है और इंडिकेटर को फ्री कर दिया है।
बात क्लियर है? ठीक है। प्रिंसिपल देख लें इसका क्या है। When the indicator eriochrome black T binds with the metal ion, it turns wine red. अब जो प्रोसेस मैंने ऊपर बताई थी ये कैसा आ गया, ये वाइन रेड का बन जाता है। हाउएवर, हालांकि when it is free from metal ion, जब वो मेटल आयन से फ्री होता है, अकेला होता है, it remains blue in colour, तो वो ब्लू कलर का होता है जब सिंगल अकेला रहता है। ठीक है, तो मैं पहले ही बता चुका हूं, एक चीज फिर बता देता हूं मैं, खाली मेटल होगा, नो कलर है, ठीक है ना। मेटल के साथ ईडीटीए बंधा हुआ है, इसका भी कोई कलर नहीं होता है। ठीक है, मेटल के साथ इंडिकेटर है, इसका कलर वाइन रेड आ गया। मेटल और मैंने क्या कहा, ईडीटीए, इसका कोई कलर नहीं है, इसने क्या कर लिया, इंडिकेटर से छीन लिया मेटल को। अब ये इंडिकेटर अकेला है, अकेला कैसा दे देगा, ब्लू कलर। यही निशानी होती है, एंड पॉइंट आ गया है। क्लियर है, no colour, no colour, wine red colour, और जब इसने से छीन लिया, इंडिकेटर अकेला है, तो कैसा आएगा ये, blue colour. While ethylene diamine tetraacetic acid is colourless regardless, ये कलरलेस है regardless of whether it is coupled और not to a metal ion, चाहे वो अकेला हो ईडीटीए या किसी मेटल के साथ जुड़ा हो, ये कलरलेस होता है। कौन, ईडीटीए। तो सारा खेल यहां पर किसका है, इंडिकेटर के कॉम्प्लेक्स बनाने के ऊपर है। Adding an EBT indicator to the sample containing metal ion turns it wine red in color. Eriochrome black T has loosely bound, है ना, ये लेस स्टेबल होता है, मैंने बताया ये लेस स्टेबल होता है कंपेयर टू, यानी कि जो एमआई कॉम्प्लेक्स है ये लेस स्टेबल है, ये वाला ज्यादा स्टेबल होता है with the metal ion, whereas EDTA has a strongly bound stable with metal ion. EDTA की बॉन्डिंग स्ट्रांग होती है। Therefore when all the metal ion are bound to EDTA, जब सारा मेटल ईडीटीए से बंध जाएगा, यानी कि मेटल इंडिकेटर वाले मेटल को भी छीन लिया इसने, the EBT indicator in the sample solution remain free. Iodine जो आयोडीन बोल रहा हूं, इंडिकेटर है वो फ्री हो जाएगा and the solution appear blue, और सोल्यूशन हमको ब्लू दिखाई पड़ेगा। वही जो मैंने ऊपर समझाया था वो यहां पर इसका क्या है, प्रिंसिपल में लिख दिया गया है। तो metal chelating agent, metal chelate क्या देता है हमको, ये कंपाउंड दे देता है, ये इसका प्रिंसिपल आ जाएगा। प्रोसीजर की बात कर लें, अगर लैब वगैरह में काम करते हो तो कैसे काम होगा। Take 25 ml of given sample in a conical flask. Conical flask में क्या ले लिया, 25 ml सैंपल ले लोगे। Now add 1 ml of buffer solution. Buffer solution की जरूरत क्यों पड़ती है, समझो जरा बात को। ईडीटीए, इसके अंदर हमने देखा था COOH होता है ना, ये यहां से ब्रेक करता है तो यहां से CO minus plus H plus. ये जो H प्लस की संख्या जब बढ़ती है ना तो सोल्यूशन कैसा होने लगता है, एसिडिक होने लगता है। ये जो H प्लस यहां से निकल रहे हैं ये सोल्यूशन को क्या करता है, एसिडिक करता है। और चेंज इन पीएच क्या करता है, कॉम्प्लेक्स की सॉल्युबिलिटी पर असर डालता है। पीएच चेंज होगा तो जो ईडीटीए जो कॉम्प्लेक्स बना रहा है मेटल के साथ, इसकी सॉल्युबिलिटी में फर्क पड़ जाएगा, ब्रेक भी कर सकता है। इसीलिए हमें बफर सॉल्यूशन चाहिए होता है जिससे कि इसका पीएच में कोई भी चेंज ना आए।
Now add 2 drops of eriochrome black T, इसके केवल 2 ड्रॉप गिराए गए हैं, in the mixture which turns the colour of the solution wine red, उसका वाइन रेड कलर आ जाता है। Fill the burette with the EDTA, burette को भर लेंगे EDTA से। Now start titrating the mixture with the standard EDTA solution, अब टाइट्रेट करना स्टार्ट कर देंगे। And end point can be detected by the colour change from wine red to blue, wine red से क्या आ जाएगा, ब्लू आ जाएगा। इसी को याद कर लेना, ये कॉमन है, आएगा complexometric titration में तो इसी को लिख के आना है। Repeat the titration 3 times to obtain a concordant reading, है ना, लगभग 3 बार रिपीट करें जिससे कि हमारी एक एग्जैक्ट रीडिंग, बढ़िया रीडिंग आ सके। अब मैकेनिज्म ऑफ इंडिकेटर, इंडिकेटर का मैकेनिज्म क्या है, देखो क्या है, वही सेम चीज लिखनी है। Let the metal denoted by M, indicator by I and the chelate by EDTA। जो चिलेट है उसको हमने EDTA यानी कि जो हमारा लिगेंड है। At the onset of the titration, जब titration स्टार्ट होगा, the reaction medium contain the metal indicator complex, MI starting में मौजूद होता है, and excess of metal ion, और मेटल आयन भी काफी ज्यादा मात्रा में मौजूद होंगे। वही सारी कहानी जो मैंने समझाई है। When EDTA titrant is added, जब EDTA को ऐड किया जाएगा टू सिस्टम में, the competitive reaction occur between the free metal ion and EDTA, इनके बीच में कॉम्पिटिटिव होगा, यानी कि EDTA क्या है, मेटल आयन को खींचेगा अपनी तरफ। Since the metal indicator complex MI is weaker than the metal EDTA chelate, है ना, मैंने वही बताया, MI complex weaker होता है, EDTA और मेटल का स्ट्रांग होता है। The EDTA which is being added during the course of the titration is chelating the free metal ion, पहले तो फ्री मेटल आयन को चिलेट कर देगा in the solution at the expense of the MI complex, ठीक है ना, और लास्ट में आते आते MI complex को खर्च, यानी कि MI complex से तोड़ तोड़ के भी मेटल को बाहर निकाल लेगा। Finally at the end point EDTA remove the last traces of the metal from, आखिरी कतरा भी मेटल का निकाल लेगा इंडिकेटर से, and the indicator change from its complex colour to its metal free colour, है ना। और इंडिकेटर जो कॉम्प्लेक्स कलर ब्लू, आ, क्या था, वाइन रेड था, उससे वो चेंज हो जाएगा अपने फ्री वाले कलर ब्लू में। बात समझ में आ रही है, क्लियर है? Okay, types of complexometric titration की बात करें अगर हम लोग, तो एक होता है डायरेक्ट titration, जो अभी हम लोग कर रहे थे वो क्या था, डायरेक्ट ब्यूरेट में भरा, चेक किया और हो गया। It is our most convenient and simple method of complexometric titration using EDTA. It is similar to acid based titration technique. Simple खोला, देखा कितना है, नापा, कंसंट्रेशन हो गया हमारा। In this titration, standard EDTA solution is added to give sample containing metals using burette till the end point is achieved, है ना, तब तक हम डालते रहते हैं जब तक हमको एंड पॉइंट नहीं मिल जाता है। Copper, barium, zinc, mercury, aluminium, lead, bismuth, chromium etcetera are metals that can be determined by using direct complexometric titration. इनको ये वो, अ, मेटल है जिनको हम डायरेक्ट complexometric titration के हेल्प से डिटेक्ट या कैलकुलेट कर सकते हैं। बैक titration, वही वाला बैक titration, हम एक्सेस डाल देते हैं फिर उसे बैक करते हैं, ठीक है ना। It is called back titration as in this type of titration we perform back titration for the excess amount of EDTA। जो एक्स्ट्रा डाल देंगे उसको फिर हम बैक ले जाकर के हम लोग क्या करते हैं, टाइट्रेट करते हैं।
In this an excess amount of standard solution EDTA is added to the metal solution being examined, then the excess amount of EDTA is back titrated by the solution of the second metal ion. तो बहुत ज़्यादा डिटेल्स नहीं जाना हमको, सेम प्रोसेस इस बार हमारा जो टाइट्रेंट ये एक्स्ट्रा हो जाएगा, इसको वापस ले आकर के हम लोग क्या करेंगे, मेटल आयन से ट्रीट करा देंगे और कितना है उसको हम पता कर लेंगे। तो बैक titration हो गया, क्लियर है। नेक्स्ट आता है replacement titration. It is used when direct titration और back titration don't give sharp end point. ये, ये याद रखना, इसको कब इस्तेमाल किया जाता है, अगर डायरेक्ट titration और back titration sharp end point नहीं देंगे तो हम इसका इस्तेमाल कर लेंगे, ठीक है ना। This analyte is added to the metal EDTA complex, ठीक है ना, एनालाइट को ऐड करेंगे। The metal present in the analyte, जो एनालाइट में मेटल प्रेजेंट होगा डिस्प्लेस करेगा another metal from the metal EDTA complex. अब ये क्या करेगा, जो ऑलरेडी ये कॉम्प्लेक्स बना हुआ था इसमें से इस मेटल को फ्री कर देगा वो। बात समझ में आ रही है? तो इस तरीके से क्या है, रिप्लेसमेंट, एक मेटल दूसरे को क्या कर रहा है, डिस्प्लेस कर दे रहा है, क्योंकि उसकी बॉन्डिंग उससे ज्यादा स्ट्रांग है। क्लियर है? आगे आते हैं। Indirect titration, it is also known as alkalimetric titration, है ना, अल्कालीमेट्रिक। इनडायरेक्ट क्यों इनडायरेक्ट कहा गया है? It is used for the determination of ion such as anion which do not react with EDTA। अब जो EDTA से रिएक्ट ही नहीं करेगा, चिलेट नहीं बनाएगा, फिर कैसे करेंगे ऐसे मेटल? तो उसमें क्या करेंगे, जैसे क्या बोल रहा है, protons from the disodium EDTA are displaced by heavy metal. भाई प्रोटॉन मतलब जो H plus निकाले जा रहे थे EDTA से, by the heavy metal and titrated with the sodium alkali. इस H plus को हम लोग NaOH के साथ क्या कर लेते हैं, टाइट्रेट करवा लेते हैं। तो इससे हम लोग का इनडायरेक्ट हो गया, ये, ये क्या हो गया हमारे पास, इनडायरेक्ट हो गया। तो इस तरीके से जो प्रोटॉन निकल रहे हैं उसको हम सोडियम अल्काली से ट्रीट करवा लें, इसलिए हम लोग इसको हम लोग अल्कालीमेट्रिक titration भी कह देते हैं। बहुत ज्यादा इसकी डिटेल में नहीं जाना है, केवल पता होना चाहिए कि क्या इसके अंदर होता है करके। टाइप्स की हेडिंग पक्का पता होनी चाहिए। मास्किंग डीमास्किंग मैं बता चुका हूं, फटाफट देख लेते हैं। Masking agent they act either by precipitation, या तो वो मेटल के साथ प्रेसिपिटेट कर जाएँगे या वो क्या बना लेंगे, कॉम्प्लेक्स बना लेंगे, stable than the interfering ion EDTA complex, ठीक है ना। ये किससे ज्यादा स्टेबल होते हैं, इंटरफेयरिंग आयन EDTA कॉम्प्लेक्स। मतलब कि जो मास्किंग एजेंट का कॉम्प्लेक्स बनेगा, मान लो ये मेटल है, ये मास्किंग एजेंट के साथ मिला, यही मेटल किसके साथ मिला, EDTA के साथ। तो ये वाला क्या होगा, इस बार वीक होगा, ये वाला क्या होगा, स्ट्रांग होगा। तो ये इसके साथ मिल करके कॉम्प्लेक्स बना लेता है। अगर EDTA के साथ ये मिलने की कोशिश भी करेगा तो मिलने नहीं देगा, क्योंकि इसका जो इस बार कॉम्प्लेक्स है वो ज्यादा स्ट्रांग है, ठीक है। तो example of masking agent potassium cyanide, किसको, अ, मास्क करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, Ag plus, CO two plus, cadmium plus, copper plus, ठीक है ना।
Tri ethanol amine masking agent iron, aluminium और टिन के लिए। फ्लोराइड किसके लिए इस्तेमाल होता है ये? आयरन और एल्यूमिनियम के लिए। देन आयोडाइड किसके लिए इस्तेमाल होता है? मरकरी के लिए, ठीक है ना। तो किस किस अलग, सबके लिए अलग अलग मास्किंग एजेंट है। डीमास्किंग क्या करेंगे, उसको हटाएंगे, फ्री कर देते हैं, जिससे मान लो ये कॉम्प्लेक्स हमारा बना था, ठीक है ना, ये मास्किंग था यहां पर मेटल वन मास्किंग एजेंट। अब जैसे ही यहां पर हम लोग डीमास्किंग एजेंट को ऐड करेंगे तो यहां पर आकर के एम अलग हो जाएगा, प्लस ये मास्किंग और डीमास्किंग ये एक साथ हो जाएंगे, ये मेटल मेरे पास फ्री हो जाएगा, ये मेटल मेरे पास फिर से फ्री हो जाएगा ईडीटीए से रिएक्ट करने के लिए। क्लियर है? This is a process in which the masked substance, जिसको मास्क किया था, रिगेन इट्स एबिलिटी, अब वो वापस से फ्री हो जाता है, तो फ्री हो जाएगा तो वापस से पार्टिसिपेट करेगा किसमें, रिएक्शन में। अब वो वापस से ईडीटीए के साथ रिएक्ट करने के लिए तैयार है। This enables to determine a series of metal ion, इसकी वजह से ये इनेबल, ये सक्षम बनाता है कि हम डिटरमाइन कर सकें सीरीज ऑफ मेटल आयन, एक के बाद एक जो जो मेटल है उनको हम लोग क्या कर सकते हैं, एक ही सॉल्यूशन में उनको हम क्या कर सकते हैं, लगातार एक के बाद एक डिटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। This enables to determine the series of metal ion in a one solution containing many cation, जिसके अंदर कई सारे कैटायन हैं, उसमें हम एक के बाद एक इसको डिटेक्ट कर सकते हैं। स्टार्टिंग में हमने इसको समझा। <clears throat> मेथड ऑफ डीमास्किंग, कैसे कैसे डीमास्क कर सकते हैं। यूज ऑफ मास्किंग एजेंट, सॉरी यहां पर होना चाहिए यूज ऑफ डीमास्किंग एजेंट, है ना। इसमें हम एच सी एच ओ या क्लोरोहाइड्रेट का इस्तेमाल करते हैं। पीएच कंट्रोल मेथड, पीएच के ऊपर जो कॉम्प्लेक्स बनता है ना, वो कॉम्प्लेक्स मैंने बताए थे कि पीएच चेंज होगा तो कॉम्प्लेक्स क्या होता है, ब्रेक भी कर सकता है। तो हम लोग एक खास पीएच सेट कर देंगे कि जो हमारा वाला कॉम्प्लेक्स है वही बने, बाकी अगर कोई दूसरा कॉम्प्लेक्स बन रहा है तो वो ब्रेक कर जाए, ठीक है ना। मान लो एक पीएच है, ठीक है, पीएच वन, इस पीएच पे एम वन और ईडीटीए ये क्या होगा, स्टेबल होगा। इसी पीएच पे दूसरा जो होगा एम टू ईडीटीए, ये क्या होगा, अनस्टेबल होगा। तो ये बनेगा ही नहीं, ये बनेगा ही नहीं, ये पीएच, इस पीएच पे ये वाला कॉम्प्लेक्स बनेगा ही नहीं, तो हमारा ईडीटीए केवल एम वन के साथ ही रिएक्ट करेगा। क्लियर है बातें? अब देखो, the formation of metal chelate is dependent on the pH of the reaction medium, ठीक है ना। जो मेटल चिलेट होता है वो किस पे डिपेंड करेगा, pH of the reaction medium, reaction medium का पीएच क्या है। इन वीकली एसिडिक सॉल्यूशन, जो वीकली एसिडिक सॉल्यूशन होते हैं, the chelate of many metals are completely dissociate, जो कई सारे मेटल के, अ, चिलेट होते हैं वो डिसोसिएट, टूट जाते हैं, such as alkaline earth metal. Alkaline earth metal के चिलेट हैं वो क्या हो जाएंगे, एसिडिक मीडियम में ब्रेक कर जाएंगे। Whereas chelates of bismuth, iron और chromium are readily formed at the this pH. तो एक उदाहरण के द्वारा बता रहा है कि अल्कलिन अर्थ मेटल के जो चिलेट होंगे वो एसिडिक सॉल्यूशन में ब्रेक कर जाएंगे, बट इसके ब्रेक नहीं करेंगे। तो हम पीएच को एडजस्ट करके भी क्या कर सकते हैं, अपना जो है मास्किंग डिमास्किंग कर सकते हैं। क्लियर है?
Use of selective metal indicator, यहाँ पे तो वही वाली कहानी आ गई। हम लोग सिलेक्टिव मेटल इंडिकेटर है ना, ऐसा इंडिकेटर जो किसी खास के साथ ही क्या करेगा, जुड़ेगा। क्लियर है। क्लासिकल सेपरेशन, इसमें प्रेसिपिटेट वगैरह बना देते हैं, फिर सेपरेट कर देते हैं। सॉल्वेंट एक्सट्रैक्शन आ गया, रिमूवल ऑफ एनायन, एनायन को रिमूव करवा देंगे। काइनेटिक मास्किंग, ये थोड़ा सा, अ, ध्यान रखना। काइनेटिक मतलब क्या होता है, चलने वाली एनर्जी। ये सर नाम है, इनको डिटेल में नहीं जाना हमको। काइनेटिक मास्किंग क्या होता है, बिकॉज ऑफ काइनेटिक इनर्टनेस, एक मेटल कैटायन इतना स्लो है वो चलना ही नहीं चाहता आगे, दूसरा वाला फटाफट जाकर के ईडीटीए से रिएक्ट करेगा, है ना। क्या हो रहा है, ये ईडीटीए है, ठीक है, यहाँ पे मेटल वन और ये मेटल टू, ये बहुत स्लो है, है ना, चलना ही नहीं चाहता। जब तक ये आएगा तब तक खटाखट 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 ये आकर के इससे जुड़ते जा रहे हैं। तो सोल्यूशन में जितने भी मेटल वन है वो फटाफट जुड़ जाएंगे इसे, ये बेचारा धीमा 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 चलता, चलना ही नहीं चाह रहा ये, ठीक है। तो काइनेटिक बैरियर इसे कहते हैं। Do not enter the into complexometric titration. इतना धीमा है ये कि ये ईडीटी के पास जाना ही नहीं चाहता, वहीं का वहीं पड़ा हुआ है, ठीक है। Example of using masking and demasking agent, उसका एक एग्जांपल देख लें। हम लोग यहाँ पर एक केस ले रहे हैं जिसके अंदर हम लोग, आ, तीन मेटल ले रहे हैं, ठीक है, आ, कैडमियम, कैल्शियम और एक कॉपर और होगा। थ्री मेटल, कैल्शियम, कैल्शियम और एक कॉपर और होगा, ठीक है ना। यहाँ पर एक कॉपर मिस हो गया है, नोट्स में पूरा कर दूंगा, कॉपर आ गया ये, ठीक है। The following method of analysis is followed. Direct titration of mixture with EDTA gives the sum of three metal. अगर डायरेक्ट टाइट्रेट कर देंगे इन तीनों से तो हमको क्या मिल जाएगा, देखो जरा यहाँ पर इसका डायरेक्ट टाइट्रेट करेंगे तीनों के साथ कॉम्प्लेक्स बना रहा है। अब ये मामला गड़बड़ हो गया, तो हम लोग चाहते हैं कि ओनली कैल्शियम को टाइट्रेट करें, तो हम लोग साइनाइड आयन है ना, सी एन माइनस, इसको डाल देंगे जो कि मास्किंग एजेंट का काम करेगा। किसका काम करेगा, मास्किंग एजेंट का। तो कॉपर साइनाइड कॉम्प्लेक्स और कैडमियम साइनाइड कॉम्प्लेक्स बन जाएगा, लेकिन कैल्शियम के साथ साइनाइड रिएक्ट ही नहीं करता है तो कोई रिएक्शन नहीं होगी। और ये जो कैल्शियम है ये किसके साथ रिएक्ट करेगा, ईडीटी के साथ रिएक्ट करके क्या बना लेगा, कैल्शियम ईडीटीए कॉम्प्लेक्स बना लेगा। नेक्स्ट में हम लोग क्या करेंगे, क्या डालेंगे, डीमास्किंग एजेंट डाल देंगे एच सी एच ओ। ये कैडमियम को क्या कर देगा, फ्री कर देगा, फिर कैडमियम हमारा फ्री हो जाएगा, इसको टाइट्रेट कर देंगे। लास्ट में हमारा क्या बचा हुआ है, कॉपर, एच टू ओ टू डालेंगे जो रिलीज करवा देगा कॉपर को फ्रॉम कॉम्प्लेक्स, और फिर कॉपर भी हमारा क्या कर जाएगा, रिएक्ट कर जाएगा। तो इस तरीके से मास्क किया पहले हमने, है ना, पहले हमने साइनाइड के साथ इन दोनों को मास्क कर दिया, फिर हमने एक बार ये डाल के एक बार दूसरे को डाल के इन दोनों को डीमास्क कर दिया, इनको फ्री करवाया ताकि ये रिएक्ट कर सके ईडीटी के साथ, और हम लोग ये कितना इनका अमाउंट है सैंपल के अंदर उसको कैलकुलेट कर सकें। तो ये बात लिखी हुई है यहाँ पर, डायरेक्ट करेंगे तो तीनों साथ रिएक्ट करेगा। कॉपर एंड कैडमियम में mask with the addition of cyanide. अब कह रहा है कॉपर और कैडमियम को हम लोग साइनाइड की हेल्प से मास्क कर सकते हैं, जिसकी वजह से कैल्शियम आयन ही फ्री बचेगा। व्हेन फॉर्मेल्डिहाइड और क्लोरल हाइड्रेट इज एडेड, है ना, क्लोरल हाइड्रेट या फॉर्मेल्डिहाइड को ऐड करेंगे to the cyanide containing mixture, जिसके अंदर साइनाइड होता है, ओनली कैडमियम इज डीमास्क। केवल कौन डीमास्क होता है, cadmium. And the EDTA titrate the sum of calcium and cadmium. अब यहां पर क्या हुआ, कैडमियम भी टाइट्रेट हो गया, तो कैल्शियम कैडमियम हमारे पास क्या हो गया, टाइट्रेट हो गया। In this manner the concentration of three ion is determined by three individual titration, ठीक है ना, एक ही में हमने तीन titration कर लिए।
बात समझ में आ रही है किस तरीके से मास्किंग डीमास्किंग का फर्क पड़ रहा है। नेक्स्ट आते हैं इसका कर्व। इसके कर्व के बारे में समझ लें हम लोग थोड़ा सा। EDTA titration curve, कर्व सीखे हुए हैं हम लोग, बिल्कुल वैसा ही कर्व है, ठीक है, थोड़ा सा समझ लो इसके बारे में। फिर यहां पे एक बात लिखी हुई है और वो बात क्या है, EDTA titration are performed in the presence of buffer. ये ध्यान रखना, EDTA titration buffer की मौजूदगी में होता है। मैंने बताया था EDTA में से क्या निकलते रहते हैं, H plus ion, ठीक है ना। जब टाइट्रेट कराओगे, वॉल्यूम ऑफ EDTA added जो डाल रहे हो और PM, PM क्या होता है, जैसे पीएच होता है, जैसे क्या होता है, पीएच होता है, पीएच क्या होता है, minus log H plus ion का कंसंट्रेशन। उसी तरह मेटल का concentration minus log concentration of metal ion, ठीक है ना। उसका जब हम लोग यहाँ पे एक तरफ ग्राफ ले लेते हैं, इसको ले लेते हैं, तो स्टार्टिंग में मेरे पास क्या ज्यादा है, रीजन वन, ये जो रीजन है यहां तक देख सकते हैं हम लोग, यहां तक एम एन प्लस ज्यादा है, फिर एक एकदम शार्प पॉइंट आता है जिसको हम डिस्कस कर चुके हैं पहले क्यों आता है, फिर एक इक्विवेलेंस पॉइंट आ जाएगा, उसके बाद ये खत्म हो जाएगा एम एन प्लस और केवल क्या है, एक्सेस ऑफ EDTA हो जाएगा। अगर आगे चलाते रहेंगे तो इस रीजन में EDTA क्या हो जाएगा, एक्सेस में आ जाएगा। बात समझ में आ रही है, ठीक है। तो इस तरीके से ये ग्राफ भी इसका वैसे ही सेम रहता है। तो क्या कह रहे हैं यहाँ पे, EDTA titration curve plot PM Y axis versus volume of EDTA solution along X axis, ठीक है। Free Mn plus remaining at equivalent point. Titration curve allow for a more accurate determination, इसमें more accurate determination of analyte concentration and propagation of error. Titration curve से हमें क्या होता है, एक्यूरेट डिटर्मिनेशन और एरर क्या आ रही है उसके बारे में ज्यादा अच्छे से पता चल पाता है। The shape and key characteristics of the curve can be model. Shape थोड़ा सा मैंने बताया था अलग अलग हो सकता है, ऐसा हो सकता है, ऐसा हो सकता है, शेप थोड़े बहुत कई बार बदल सकते हैं, ठीक है। तो शेप बिल्कुल वैसे ही रहेगा सेम, कोई ज्यादा चेंज नहीं आएगा इसमें, उतनी बातें लिखनी है। एप्लीकेशन की बात कर लें, ठीक है, तो क्या कह रहा है, the complexometric titration is used to determine the concentration of metal ion in the sample solution. कोई सैंपल सॉल्यूशन है तो उसके अंदर क्या है, हम लोग कितना मेटल आयन है उसको हम लोग डिटेक्ट कर सकते हैं complexometric titration से। It is used for estimation of the amount of calcium present in food product. Food product में कितना कैल्शियम है इसको डिटेक्ट कर सकते हैं। It is used to find out the total hardness of water, है ना, मैग्नीशियम कैल्शियम की वजह से हार्डनेस होती है, कितनी हार्डनेस है पानी की पता चल जाएगी। Complexometric titration is commonly used in the pharmaceutical industries. Pharmaceutical industries में तो बहुत जरूरी है, हमारे जो कंपाउंड बनते हैं उनके अंदर जो हैवी मेटल्स होते हैं वो नुकसान पहुंचा सकते हैं हमको, ठीक है। Determine to determine the concentration of metals in pharmaceutical dosage form, drug के अंदर कोई मेटल कितना मौजूद है तो उसका पता लग जाता है। It is used in analytical chemistry to perform assay, assay perform करने के लिए। Complexometric titration is used in environmental analysis to determine the bad metal. हमारे एनवायरमेंट में बैड मेटल्स कितने हैं उसको डिटेक्ट करने के लिए इसका इस्तेमाल होता है। Cosmetic product are also analysed by complexometric titration. Cosmetic product के अंदर ठीक है ना, मेटल की कितना मेटल है उसको डिटेक्ट करने के लिए भी हम लोग इसका क्या करते हैं, इस्तेमाल करते हैं। तो complexometric titration से हमने देखा किसके लिए होता है, ये हैवी मेटल्स के लिए होता है, और खासकर कौन से मेटल्स हम कहेंगे तो आंसर आएगा इसका ट्रांजिशन मेटल। ट्रांजिशन मेटल कौन होते हैं, यानी कि डी ब्लॉक। ज्यादातर किसके लिए रहेगा ये, किसी का भी हो सकता है, मोस्टली डी ब्लॉक, ठीक है ना। उनको यहां पर क्या होता है, डिटेक्ट करना काफी आसान रहता है। तो बात समझ में आई। तो ये था हमारे पास क्या, complexometric titration. और अब हम लोग देख लेते हैं mind nurture का titration, यानी कि mind nurture ऐप, ठीक है ना, वो उससे आपको क्या-क्या बेनिफिट होने वाले हैं, उसको लेने से आपको क्या-क्या फैसिलिटीज मिलने वाली है। आओ फटाफट देख लेते हैं अपने mind nurture ऐप के बारे में क्या-क्या उससे आपको मिलने वाला है।
तो आओ जानते हैं अपने mind nurture ऐप के बारे में। तो यस, हमारे चैनल का जो नाम है mind nurture, उसी के नाम से अब ऐप आ चुका है जो कि गूगल के play store पे मौजूद है, ठीक है। लेक्चर के लिंक में भी उसका डिस्क्रिप्शन दे रखा है, और चाहो तो डायरेक्ट कहां, play store पे जाकर के उसको डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। अब देखो, यूट्यूब पर लेक्चर्स एंड नोट्स यूट्यूब पर भी अवेलेबल है, फ्री ऑफ कॉस्ट, है ना। जब मैं पहले से ही पढ़ा रहा था ये, तो मैंने बच्चों से प्रॉमिस किया था कि लेक्चर और नोट्स जैसे डाल रहा हूं मैं यूट्यूब पर, ठीक वैसे डालता रहूंगा, कोई चेंज नहीं आएगा। जितने लेक्चर मेरे ऐप में होंगे, जितने नोट्स मेरे ऐप में होंगे, उतने लेक्चर और नोट्स आपको यूट्यूब पर भी मिलेगा। बट क्या चीज आपको यूट्यूब पर नहीं मिलेगी, वो चीज है वन मार्क्स क्वेश्चन की प्रैक्टिस, जो वन मार्क्स इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे, ठीक है ना। वन मार्क्स क्वेश्चन में बेसिकली तुम्हारे पास क्या आते हैं, MCQ और फिल इन द ब्लैंक्स, ठीक है ना। ये तुम्हारे अब नए जो पैटर्न है उसमें नया एग्जाम पैटर्न है, ठीक है ना, उसमें MCQ और फिल इन द ब्लैंक्स आ रहे हैं, दोनों मिलाकर के दस नंबर के ये आते हैं, दस नंबर के ये आते हैं, ठीक है। प्लस टू मार्क्स क्वेश्चन, यानी कि आप इतना सारा पढ़ेंगे, यहां वो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दूंगा मैं, two marks, three marks, five marks की, अगर केवल आप उतना ही पढ़ लेंगे तो पास तो गारंटी हो जाएंगे, ठीक है। और हाँ, जब डिटेल नॉलेज चाहिए होगी, ठीक है, तो उसके लिए पूरा लेक्चर पढ़ेंगे भी और समझेंगे भी आप लोग, मैं तो पढ़ा ही रहा हूं, ठीक है। और जिस बच्चे को केवल पास होना है वो केवल मेरा क्या करेगा, इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेगा। लाइव क्लास होगी। अब मान लो मैं ये यूट्यूब पर लेक्चर को पढ़ा दिया है, अब वो कहीं कुछ तुम्हारा डाउट फंस गया है, ठीक है, तो वो कैसे कवर होगा वो, तो उसके लिए क्या होगा, लाइव क्लास होंगी। Doubts के लिए मैं आया करूंगा लाइव क्लास, जो कि अभी स्टार्ट ऑलरेडी हो चुकी है, बच्चे Doubts पूछ रहे हैं और क्लास चल रही है। सबसे बच्चा बच्चों बड़ी चीज जो होने वाली है MCQ टेस्ट की प्रैक्टिस। ये तो चलो एक बार को ठीक है, MCQ क्वेश्चंस, MCQ क्वेश्चंस की इतनी सारी प्रैक्टिस होने वाली है। हर लेक्चर से पंद्रह बीस क्वेश्चन, फिर पूरे चैप्टर से मिला करके सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन हो जाया करेंगे, जो कि तुम्हारे d pharm और सबसे इंपॉर्टेंट Exit exam के ऊपर बेस्ड होने वाले हैं MCQ क्वेश्चन। अब देखो समस्या क्या है, ये MCQ क्वेश्चंस का टेस्ट हम लोग कहां नहीं ले सकते, यूट्यूब पर नहीं ले सकते। अब यूट्यूब पे क्या होगा मैं बताता हूं। ऐसे मैं चल रहा हूं, क्वेश्चन लिखा होगा, चार ऑप्शन लिखे होगा, मैं बोलूंगा बच्चों ये क्वेश्चन है, ये चार ऑप्शन है, इसका आंसर ये है। मजा नहीं आएगा ऐसे।
ठीक है ना। मजा कैसे आएगा, क्वेश्चन सामने होगा, तुम पढ़ोगे और तुम आंसर क्लिक करोगे, पढ़ करके सोच करके, वो मजा आएगा, उससे प्रैक्टिस होती है असली, ठीक है ना। तो ये सबसे बड़ा पार्ट आपको मिलने वाला है। फिल इन द ब्लैंक्स के बारे में बात कर ही चुका हूं। Routine test for D pharm and exit exam, only 40% marks चाहिए, सबको पता है, 100 में से सबको कितना चाहिए, 40 नंबर में पास हो जाओगे, ठीक है ना। तो रूटीन टेस्ट, रूटीन टेस्ट का क्या मतलब है, मान लो चैप्टर 1 किसी सब्जेक्ट का खत्म हुआ, उसका टेस्ट हो जाएगा, फिर चैप्टर 2 खत्म हुआ, उसका टेस्ट हो जाएगा, फिर कंबाइंड टेस्ट होगा एक, किसका, chapter number 1 plus chapter number 2 का, फिर चैप्टर 3 मान लो खत्म हो गया, फिर उसके बाद एक कंबाइंड टेस्ट होगा 1 प्लस 2 प्लस 3, इस तरह से चलता रहेगा चलता रहेगा। एक टाइम वो आएगा 1 प्लस 2 प्लस 3, मान लो 13 चैप्टर है तो कंबाइंड टेस्ट हो रहे हैं। ये जो टेस्ट अगर बच्चा कोई मन से देता है, बहुत अच्छे मन से, तो मोर देन 95% उसका कहीं नहीं गया। और अगर बेमन से भी दे रहा है 20-30% तैयारी करके भी, तो 40% यानी कि 40 नंबर लाना, फिर उसके लिए फाइनल एग्जाम में बहुत आसान हो जाएगा। और सबसे बड़ी बात बेटा, जो पढ़ाई होगी ना हमारा, इस एग्जाम को टारगेट करके होगी, ठीक है ना। जो सब्जेक्ट तुम्हारे Exit exam में आएंगे उसको टारगेट करके पढ़ाई होगी, यानी कि जब थ्योरी पढ़ोगे या क्वेश्चन अच्छे से कर ले जाओगे तो MCQ तो बहुत आराम से कर ले जाओगे, और MCQ जब बहुत आराम से कर ले जाओगे तो Exit exam बहुत आराम से क्लियर कर ले जाओगे। बात समझ में आ रही है? और फीस बिल्कुल मिनिमल है, 1100 रुपए पूरे साल के लिए सभी सब्जेक्ट्स की। फर्स्ट ईयर पूरा साल सभी सब्जेक्ट 1100 रुपए, सेकंड ईयर पूरा साल सभी सब्जेक्ट फिर से 1100 रुपए, यानी कि एक साल की फीस आपकी 1100 रुपए पड़ रही है। इस फीस को अगर आप अपनी कॉलेज फीस से कंपेयर करोगे तो ना के बराबर है, महीने का तुम्हारा 92 रुपए समथिंग पड़ता है जाकर के। इससे सस्ता, चीप और बेस्ट चीज आपको नहीं मिलने वाली है। उसके बाद भी अगर कोई क्वेरी है, कोई चीज समझ में नहीं आ रही है ऐप को लेकर के, ठीक है, या कुछ बच्चों को यह दिक्कत है, नोट्स का लिंक जो डिस्क्रिप्शन में दिया रहता है लेक्चर के, यूट्यूब के सभी लेक्चर, मेरा कोई लेक्चर ऐसा यूट्यूब पे नहीं है जिसमें मैंने नोट्स नहीं दिया है, ठीक है। जिन बच्चों को नहीं पता, डिस्क्रिप्शन से निकालना नहीं आता है, मुझे कॉल कर लें या किसी अपने दोस्तों से पूछ लें, ठीक है। उसके बाद भी कोई दिक्कत है तो बेझिझक बिना हिचकिचाए मुझे कॉल करें, डाउट क्लियर करें इस चीज को लेकर के, सर कैसे क्या है, ठीक है, मैं तुम लोगों को वो चीज बता दूंगा। क्लियर है, बात समझ में आ गई? और सबसे बड़ी चीज, ये सब करने के लिए क्या करना पड़ेगा? यस, रिवीजन। बिना रिवीजन के आप ये सारी चीजें नहीं कर पाओगे, यानी कि पढ़ना पड़ेगा, है ना। तो रिवीजन जरूर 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 करना। मैं हमेशा कहता हूं रिवीजन ही है सिलेक्शन। रिवीजन करोगे तो लाइफ में हर एक चीज में अचीव पा लोगे, हर एक चीज आपको अचीव हो जाएगी, ठीक है ना। तो क्या करते रहो, रिवाइज करते रहो और पढ़ते रहो। All the best.